हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे DSSSB TGT का जो 2017 में पेपर हुआ था उसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट पूछे गए थे और अप्रोक्सीमेट वहाँ से कितने क्वेश्चन जो थे हर एक सब्जेक्ट से देखने को मिले थे, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ठीक है, पीजीटी का हमने ऑलरेडी किया था तो बहुत सारे बच्चों ने कहा कि टीजीटी पे भी कुछ इस तरीके का बनाया जाए कि क्या-क्या जो था वहाँ पे देखने को मिला था। ओके, तो देखिए कंप्यूटर नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम दो ऐसे सब्जेक्ट हैं जो आपको किसी भी एग्जाम में चले जाइए सबसे ज़्यादा यही देखने को मिलेंगे। सेम हमने पीजीटी में भी देखा था, कंप्यूटर सिस्टम और नेटवर्क सबसे ज़्यादा पूछे गए थे, कंप्यूटर नेटवर्क और ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ये लगभग जो है 15 से अबव अबव ही पूछे गए थे, मैंने अप्रोक्सीमेट लिखा है, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन जो थे वो 15 से ज़्यादा ही आए थे। इसी तरीके से ऑपरेटिंग सिस्टम से भी 15 टू 18 क्वेश्चन जो थे ऑपरेटिंग सिस्टम से पूछे गए थे। तो आप मान सकते हैं कि, अ, 30 टू 40 मार्क्स का जो है ये दोनों सब्जेक्ट ही हैं, ठीक है, 30 से 40 नंबर के। उसके बाद सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का 1 से 2 क्वेश्चन ही देखने को मिला था, ज़्यादा नहीं पूछा गया था, लेकिन चांसेस हैं क्योंकि एक एक नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, तो सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेगी, कुछ भी ऐसा नहीं है जो हम छोड़ दें और उससे, उसको छोड़ने से काम चल जाए। ओके, तो सारी चीज़ें पढ़नी, चाहे क्वेश्चन एक आए दो आए, मैटर नहीं करता है। एच टी एम एल से भी 2 क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिले थे, हेडिंग और पैराग्राफ से 2 क्वेश्चन पूछे गए थे एच टी एम एल में, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद डाटा स्ट्रक्चर है, शॉर्टिंग, सर्चिंग, तो इस तरीके के क्वेश्चन जो थे पूछे गए थे डाटा स्ट्रक्चर से। तो आ, ये भी 3-4 लिखे मैंने, लेकिन ज़्यादा ज़्यादा ही थे, 5 से 6 क्वेश्चन जो थे वो डाटा स्ट्रक्चर से पूछे गए थे। D B M S, D B M S और एस क्यू एल, ठीक है, डी बी एम एस में से लगभग 6-7 क्वेश्चन थे, ठीक है, लेकिन एस क्यू एल की जो कमांड वगैरह है वहां से भी 6 से 7 क्वेश्चन जो थे देखने को मिले थे। एम एस एक्सेल से 2 से 3 क्वेश्चन पूछे गए, तो एम एस एक्सेल भी पढ़ना पड़ेगा। सी लैंग्वेज जो है प्रोग्राम भी पूछा गया था, तो सी लैंग्वेज से भी जो है 3 से 4 क्वेश्चन जो थे देखने को मिले थे। C plus plus O O P यानी कि जो, अ, मेंबर फंक्शन होता है या फिर कंस्ट्रक्टर डिस्ट्रक्टर, इस तरीके के जो क्वेश्चन आते हैं C plus plus O O P से, पॉलीमॉर्फिज्म एंड एनकैप्सुलेशन, तो वो भी जो थे इसमें देखने को मिले थे। ठीक है, कमांड पूछी गई थी लाइनक्स और यूनिक्स की कमांड, 7 से 8 क्वेश्चन जो थे कमांड पे ही बेस्ड थे कि कौन सी कमांड किस चीज़ के लिए यूज की जाती है, तो ये भी पढ़नी है। ओके, A S P dot net, यहाँ पर भी 4 से 5 क्वेश्चन जो थे पूछे गए थे A S P dot net से, और A S P dot net से हमने पी जी टी में भी देखा 16 क्वेश्चन जो थे A S P dot net से पूछे गए थे, तो इंपॉर्टेंट है। ओके, उसके बाद बात करती हूँ डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, जिसमें नंबर सिस्टम हेक्साडेसिमल कोड दे दिया, उसका ऑक्टल बनाइए या उसको बाइनरी में लिखिए, इस तरीके से एक क्वेश्चन जो आपको नंबर सिस्टम से देखने को जरूर मिलेगा। ओके, और बाकी डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स लॉजिक गेट वगैरह है, यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिले थे। ओके, तो मेनली जो सब्जेक्ट्स पूछे गए थे वो यही पूछे गए थे, एक आध क्वेश्चन जो होगा वो किसी और सब्जेक्ट से पूछा गया हो।
ठीक है, ओके। एक और चीज़ जो बच्चों को डाउट रहती है कि जो सिलेबस हो रहा है हमारी तरफ से कि वो टीजीटी के लिए है या पीजीटी के लिए है। तो देखिए एक चीज़ आप समझ लीजिए, कंप्यूटर का सिलेबस दोनों के लिए ही सेम है, या टीजीटी हो या पीजीटी हो। ऐसा नहीं है कि टीजीटी के लिए कुछ और सिलेबस होगा और पीजीटी के लिए कुछ और सिलेबस होगा, सिलेबस दोनों के लिए सेम है। उस वक्त जब टीजीटी का पेपर हुआ था 2017 में, तो ये फर्स्ट टाइम पेपर हो रहा था, तो उस वक्त जो था ये थोड़ा सा इजी लेवल रखा गया था, क्योंकि जब हम फर्स्ट टाइम पेपर देते हैं तो उस वक्त बच्चों के लिए ये भी बहुत मुश्किल था। लेकिन आप जब उस पेपर को दो साल बाद देखते तो ऑब्वियस है वो हमें वो आसान लगेगा, क्योंकि उन चीज़ों को हम कवर कर चुके होंगे, ठीक है। लेकिन जब पेपर हुआ था तब वो डिफिकल्ट था। तो आप टीजीटी का जो पेपर हुआ है उस लेवल को देखकर अपनी पे, पेपर की तैयारी मत कीजिए टीजीटी के लिए। मैं आपको पहले ही बता रही हूँ, वो ऑफलाइन पेपर था, उसके बाद पैटर्न चेंज हुआ है। ऑनलाइन में जिस तरीके के क्वेश्चन आपने पीजीटी में देखे थे, पेपर उसी तरीके का आएगा टीजीटी में भी, ठीक है, टीजीटी में भी, क्योंकि ऑनलाइन का पैटर्न हमेशा जो पीछे आप पेपर देखेंगे ना, टीजीटी हो पीजीटी हो, वो सेम ही रहा है। सिर्फ फर्क सिर्फ इतना हो सकता है कि जैसे पीजीटी में जो कोई सब्जेक्ट हम जो ले रहे हैं वो थोड़ा डीपली क्वेश्चन आपसे पूछ ले, टीजीटी में थोड़ा बेसिक पूछ ले, लेकिन सब्जेक्ट्स तो सेम ही रहेंगे, पढ़ना तो उतना ही पड़ेगा, चाहे टीजीटी का एग्जाम दे रहे हो या पीजीटी का दे रहे हो। ओके, तो जो भी चीजें हो रही हैं वो दोनों ही एग्जाम के लिए हो रही हैं। अगर आप पीजीटी की तैयारी कर आ, मान के करेंगे कि आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, तब जाकर आप कहीं पर टीजीटी का क्लियर कर पाएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि टीजीटी में कोई आपको अलग सब्जेक्ट्स दिए जाएंगे, सिलेबस वही है जो हमने पहले पढ़ा है, बीसीए में पढ़ा है, बीएससी में पढ़ा है या बीटेक वगैरह, जिसमें भी जो भी सिलेबस हमने पढ़ा है, ठीक है, तो वही चीजें पढ़ी है हमने जो मैंने आपको बताया सब्जेक्ट, तो यार यही सारे सब्जेक्ट्स जो है पूछे जाएंगे, एग्जाम चाहे कोई भी हो, टीजीटी या पीजीटी। तो जो भी करवाया जा रहा है वो दोनों के लिए है और दोनों के लिए ही इंपॉर्टेंट है। इस बार जो टीजीटी का पेपर होगा उसका लेवल पिछले वाले पेपर से कहीं ज्यादा हाई रहने वाला है, तो उस पर डिपेंड मत रहिए कि पिछली बार आसान पूछा गया तो इस बार भी आसान पूछा जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो उन सारी चीजों को ध्यान से पढ़िए। देखिए लगभग सारे सब्जेक्ट्स वही हैं, कंप्यूटर नेटवर्क है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, एचटीएमएल है, डाटा स्ट्रक्चर है, डीबीएमएस, एसक्यूएल, सी लैंग्वेज, एक दो अलग है, जैसे एमएस एक्सेल है, वहां पर नहीं पूछा गया था एमएस एक्सेल से, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग से वहां नहीं पूछा गया था, ठीक है। लेकिन इस, इतना कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि यहाँ से एक एक दो दो क्वेश्चन ही पूछने को मिले हैं, लेकिन ज्यादातर जो सब्जेक्ट्स हैं जिसमें से ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सेम ही है। ओके, और यहाँ पे देखिए A S P dot net पूछा गया, ये जब 2017 में आपसे A S P dot net पूछ सकते हैं तो अब क्यों नहीं पूछ सकते, अब क्यों नहीं आपसे वो जावास्क्रिप्ट पूछ सकते। तो जावास्क्रिप्ट जो चल रहा है अभी भी वो दोनों के लिए है, टीजीटी और पीजीटी दोनों के लिए, ठीक है। और इसके अलावा सी प्लस प्लस, ओ ओ पी, तो सारे सब्जेक्ट्स वही हैं, कुछ अलग है ही नहीं, ठीक है। तो।